नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके ही अपने चैनल EDU4YOU में। मेरा नाम है आशीष चौरसिया और दोस्तों आज हम यहाँ पर बाल विकास के कुछ ऐसे प्रश्न डिस्कस कर रहे हैं जो किसी भी एग्जामिनेशन में भाई रिवीजन के लिए एकदम बेस्ट होंगे। चाहे आप दे रहे हैं CTET का पेपर या दे रहे हैं आप UPTET या किसी भी अदर टेट की आप बात कर रहे हैं, तो ये क्वेश्चन आपके लिए एकदम बेस्ट होने वाले हैं। तो जल्दी से आप तैयार हो जाइए और मुझे ये बताइए कि आज का आइडियो और वीडियो कैसा है। भाई कुछ दिनों से आप लोग देख रहे हैं कि हमारे नेटवर्क थोड़ा सा टूट जा रहा था LIVE CLASS में, पर आज रात की जो ये क्लास है, रात 9 बजे की जो क्लास है भाई, इसमें किसी प्रकार का इंटरप्शन नहीं होने वाला है। तो चलिए, काफ़ी लोगों ने बता दिया है कि यहाँ आइडियो वीडियो क्लियर है, तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। भाई आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन में है। भाई यहाँ पहला क्वेश्चन कहा जा रहा है, शिक्षा मनुष्य की जन्मजात शक्तियों का स्वाभाविक समरस और प्रगतिशील विकास है, ये कथन किसने दिया है? भाई सभी लोग पहले इस क्वेश्चन को ट्राई करेंगे। क्या प्लूटो ने कहा था, रूश, रूसो ने कहा था, अरस्तु ने कहा था या पेस्टालॉजी ने कहा था? दोस्तों आई थिंक थिंक कर लिया है आपने, तो जवाब होगा इसका सही पेस्टालॉजी। ये पेस्टालॉजी का ही कथन था, रिमेंबर रखना। चलेंगे क्वेश्चन नंबर 2 में। भाई मानव अभिवृद्धि से तात्पर्य क्या है? मानव शरीर के आकार, भार या कार्य शक्ति में वृद्धि, मानव का ज्ञान बढ़ाना, व्यक्ति का विकास होना या आध्यात्मिक विकास होना। दोस्तों पहले आप लोग ये चीजों को समझे यहाँ पर कि अभिवृद्धि क्या होती है। भाई ह्यूमन डेवलपमेंट या मैं कहूँ ह्यूमन ग्रोथ, इसको क्या कहेंगे हम? ह्यूमन ग्रोथ है ये, मानव अभिवृद्धि। भाई जो ग्रोथ वर्ड आया है इससे आपको समझ में आया होगा ग्रोथ क्या होता है। जब मनुष्य का आकार, भार या कार्य शक्ति चेंज होती है तो उसे हम कह सकते हैं कि भाई ह्यूमन बींग्स की मतलब हमारी ग्रोथ हो रही है। Is that clear? Question number 3 ले लेंगे। भाई तीसरे नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है, मानव की अभिवृद्धि एक निश्चित आयु तक होती है। आपको पता है क्या होता है दोस्तों, आपको एक बात बताऊंगा कि हमारी जो वृद्धि है वो एक निश्चित आयु में जाकर रुक जाती है, पर विकास नहीं रुकता, ध्यान रखना है इस बात का। तो वो आयु कौन सी है? क्या 10 वर्ष है, 18 वर्ष है, 40 वर्ष है या 60 वर्ष है? तो दोस्तों मनोवैज्ञानिक मानते हैं 18 वर्ष के बाद वृद्धि जो होती है, शारीरिक वृद्धि कहूंगा या मनुष्य की जो वृद्धि होती है वो एक प्रकार से रुक जाती है। आगे चलेंगे। हालांकि देखिए यहाँ प्रैक्टिकली आप जाएंगे तो लगभग 20 साल तक आपने देखा होगा कि लोगों की हाइट आदि बढ़ती है, पर यहाँ पर जो ऑप्शन है उसके लिए आपको 18 ही चूज करना होगा। भाई सभी लोग पार्टिसिपेट करें और आप लोग भाई सबको वीडियो तो पसंद आ रहा है, मैं देख रहा हूँ सबको क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं, वीडियो पसंद आ रहा है, पर लाइक कोई भी नहीं कर रहा है। भाई जल्दी से आप लोग ना लाइक का बटन प्रेस कर दें, जितने लोग देख रहे हैं उतनी लाइक करें। भाई आगे चलेंगे।
अभिवृद्धि से तात्पर्य कोशिकाओं में होने वाली वृद्धि है। ये कथन किसका है? फिर क्वेश्चन नंबर चार की बात करूंगा, जवाब नंबर बी होगा। ये कथन जो है फ्रैंक का कथन है। ये दोस्तों किसका कथन है? फ्रैंक का। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन कहता है मानव विकास के प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक कौन से हैं? अब दोस्तों यहाँ वंशानुक्रम दिया है, वातावरण, वातावरण और वंशानुक्रम कहूंगा मैं। तो दोस्तों यहाँ पर जवाब नंबर आपको सी लेना है। ये दोनों कारक जब मिलते हैं, इनकी जब अंतक्रियाएं होती है तो उसका परिणाम क्या होता है? उसका परिणाम होता है मानव विकास। Is that clear? अगला क्वेश्चन भाई, अगला क्वेश्चन क्या कहता है? शिक्षा की दृष्टि से मानव विकास का निम्न पक्ष सबसे अधिक महत्वपूर्ण होता है। शिक्षा की दृष्टि से शारीरिक, मानसिक, सामाजिक या संवेगात्मक। I think शिक्षा की दृष्टि से देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपको दोस्तों कहना था बी, मानसिक। मानसिक जो होता है ये मानव विकास में शिक्षा की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण माना जाएगा। भाई अगला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को लीव करेंगे, नहीं इस क्वेश्चन को लेना है। रॉस ने मा, मानव विकास को कितने भागों में बांटा हुआ है? फिर क्वेश्चन नंबर अगर हम सात की बात करें दोस्तों तो जवाब बी होगा, चार भागों में बांटा हुआ है। क्वेश्चन नंबर ये थोड़ा सा मिसप्रिंट था इसलिए मैंने नहीं लिया। आगे चलेंगे, अधिकांश विद्वानों के अनुसार बाल अवस्था की अवधि कितनी होती है? भाई देखिए कुछ लोग क्या करते हैं, बाल अवस्था को ना अलग अलग तरीके से बचाते हैं। कोई बताता है पाँच से ग्यारह, तो कोई बोलता है भाई पाँच से बारह, तो कोई बोलता है छः से बारह। तो इसमें ना अधिक जो आपको मत मिलेंगे मनोवैज्ञानिकों के वो होंगे छः से बारह वर्ष। वो कब तक होंगे दोस्तों? छः से बारह वर्ष के लिए होंगे। नोट डाउन कर लेना अगर आपको ये बात नहीं पता थी तो। भाई यहाँ पर अगला क्वेश्चन कहता है शिक्षा की दृष्टि से मानव विकास में कौन सी अवस्थाएं महत्वपूर्ण हैं? आपको पहले भी कई बार मैंने ये बात बताई है कि शिक्षा की दृष्टि से सिर्फ तीन अवस्थाएं महत्वपूर्ण होती है, शैशवावस्था, बाल अवस्था और होती है दोस्तों किशोर अवस्था। ये तीनों अवस्थाएं अत्यंत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है शिक्षा की दृष्टि से। Is that clear? आगे मैं बात करूंगा दोस्तों, पर उससे पहले मैं कहूंगा कि सुबह छः बजे एक वीडियो आ रहा है, वो देख लेना आप। भाई बाल विकास का एक अति उत्तम नोट्स है, मैं कहूंगा बेस्ट पॉइंट्स वहां पर दिए गए हैं। भाई कम में बम है, लगभग दस मिनट के अंतर्गत आपको लगभग सौ क्वेश्चन के आसपास पढ़ा रहा हूं मैं, तो वो सुपर फास्ट क्लास में जरूर मिलना। सुबह छः बजे की क्लास रहेगी। और I think session पसंद आ रहा है सभी को, भाई कमेंट बॉक्स में एक बार लिखकर बता दो कि कैसा आ रहा है, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, जल्दी से।
भाई आगे चलेंगे, यहाँ कहा जा रहा है, ध्यान से सुनना, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. भाई प्रत्येक जाति, चाहे वो मनुष्य की जाति हो या पशु की जाति हो, वे अपनी जाति के अनुरूप विकास के प्रतिमान का अनुसरण करेंगे ही। ये कथन किस सिद्धांत की ओर संकेत कर रहा है? पहली तो आपको ये बताना चाहूंगा ये कथन कहना क्या चाह रहा है। भाई ये कहना चाह रहा है कि कोई भी जाति हो, आप पशु को ले लें या आप मानव जाति को ले लें, इनका जो विकास का क्रम है ना वो कभी नहीं बदलेगा। चाहे वो अमेरिका में रहता है या तो वो लंदन में रहता है, इंडिया में रहता है, भाई जहाँ रहता है, अमीर है गरीब है, मनुष्य जाति में जितने भी बच्चे पैदा होंगे उनके विकास का क्रम एक ही होगा। इनका कहने का तात्पर्य यह है सभी का विकास सिर से पैर की तरफ होगा। सभी बच्चे क्या होंगे, पहले ना करवट जैसी उनकी बॉडी मूवमेंट करेंगे तो क्या होते हैं, अपने जो जहाँ वो बच्चों को रखा जाता है, जहाँ सुलाया जाता है, वहाँ से ना करवट लेने की कोशिश, कोशिश करता है। तो ऐसा ना सभी बच्चों के साथ होता है। तो ये दोस्तों बताता है समान प्रतिमान का सिद्धांत। समान प्रतिमान का सिद्धांत बताता है। नोट डाउन करना, जितने लोगों ने गलत किया है आई थिंक आपको ये सारे सिद्धांत क्लियर नहीं है। आगे चलूंगा दोस्तों। भाई जन्म से मृत्यु तक चलने वाली प्रक्रिया क्या है? भाई आप तो सभी लोग जानते हैं कि विकास है। क्या है विकास? भाई यहाँ वृद्धि तो 18 साल के बाद रुक जा रही है, शिक्षा मनोविज्ञान कह रहा है, पर विकास क्या होता है, जन्म के पूर्व ही चालू हो जाता है। माता की गर्भ में बच्चों का विकास चालू होता है और मरने के उपरांत ही विकास खत्म होता है दोस्तों। आगे लेकर चलूंगा। भाई 20वीं शताब्दी का बालक की शताब्दी किसने कहा है? It is a very important question. 20वीं शताब्दी को बालक की शताब्दी किसने कहा है? सभी लोग ट्राई करेंगे, कमेंट बॉक्स में पूरा पूरा फोकस है मेरा। भाई ये जवाब कहा था क्रो एंड क्रो ने। किसने कहा था मेरे दोस्तों? क्रो एंड क्रो ने 20वीं शताब्दी को बालक की शताब्दी कहा हुआ था। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. अगला क्वेश्चन, भाई यहाँ पर वह अवस्था जो मानव जीवन की नींव कहलाती है, कौन सी अवस्था है जहां क्या होता है, मानव जीवन का फाउंडेशन तैयार होता है, एक बेस तैयार होता है। तो दोस्तों आप खुद सोचिए किस अवस्था में हमारा बेस तैयार होता है, वो होती है शैशवावस्था। 1 से 6 वर्ष की आयु तक होती है ये, जन्म से 6 वर्ष तक की आयु तक होती है, कुछ लोग 5 वर्ष की आयु तक मानते हैं। वो होती है दोस्तों यहाँ पर हमारा फाउंडेशन, हमारी नींव। आगे चलेंगे भाई, शैशवावस्था की विशेषता बता दो एक। अब देखिए शैशवावस्था कब से कब तक है, जन्म से 6 वर्ष तक है। अब दोस्तों इसमें क्या होता है, इसमें बच्चा अनुकरण के द्वारा सीखता है। अब आप लोग सोच रहे होंगे अनुकरण क्या होता है। अनुकरण होता है दोस्तों जब आप किसी को देखकर उसकी नकल उतारते हैं, आप जब किसी को देखकर उसके जैसा बिहेव करने लग जाते हैं, उसकी नकल करने लग जाते हैं, उससे जो आप सीखते हैं वो कहेंगे हम अनुकरण के द्वारा सीखना। तो ऐसा शैशवावस्था में होता है। अब देखिए दोस्तों दूसरे नंबर का जवाब में हम विचार करेंगे दूसरों पर निर्भर।
भाई शैशवावस्था में बच्चा खुद पर डिपेंडेंट नहीं होता, अपने माता पिता बड़े भाई की बहन के ऊपर निर्भर होता है, खाने के लिए, चलने के लिए, सभी चीज़ों के लिए एक प्रकार से वो निर्भर होता है। आगे हम बताएं तो शारीरिक विकास भाई बहुत तीव्र गति से होता है शैशवावस्था में। तो ये तीनों कथन ही यहाँ पर दोस्तों आपको बिल्कुल सही कहना था। तो जवाब क्या होगा, डी होना था यहाँ सही जवाब। अब देखिए कई लोगों ने जल्दबाजी में ना सी को लगा दिया, भाई मैं समझा रहा था, आप लोग वेट नहीं करते हैं। आगे चलेंगे भाई, शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल किसने कहा है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए देखता हूं कितने लोगों का जवाब सही निकलता है। भाई ऐसे देखने में ना बात ही अलग है, जवाब देखा जाएगा कितने लोगों का सही मिलता है, उसके बाद ही मैं आपको जवाब दूंगा। भाई यहाँ पर जवाब होगा वैलेंटाइन। क्या होगा मेरे दोस्तों? जवाब होगा वैलेंटाइन। आगे चलेंगे भाई, अगला क्वेश्चन कहता है शिशु में जन्म के समय पाया जाने वाला संवेग कौन सा है? अब दोस्तों एक बात आपको बताता हूं मैं, जो शिशु जन्म मतलब पैदा हुआ है बच्चा, भाई उसे कोई भय नहीं होता, ठीक है। उसे मैं बता दूं किसी चीज का भय नहीं होता। अगर उसके सामने भूत भी आके खड़ा हो जाए ना तो बच्चा नहीं डरेगा, क्योंकि उसे पता ही नहीं है कि वो कौन है, ठीक है। उसे अंधेरे कमरे में रख दो ना तब भी बच्चा यहाँ पर डरेगा नहीं, क्योंकि उसे पता ही नहीं अंधेरा क्या होता है। तो यहाँ पर जन्म के समय भय तो नहीं आता है भाई, क्रोध आ ही नहीं सकता उसे जन्म के समय, प्रेम उसके अंदर रहता नहीं है। तो यहाँ पर उत्तेजना होती है उसके अंदर। क्या होती है दोस्तों? उत्तेजना होती है। भाई अभी वो लोगों से जुड़ा नहीं है, मिला घुला नहीं है, प्रेम कहाँ से होगा उसे, ये बताएं आप। भाई क्रोध उसके अंदर क्यों आएगा? तो इसीलिए क्या होता है, भय, क्रोध, प्रेम ये जन्म के समय पाए जाने वाले संवेग नहीं है। उत्तेजना जन्म के समय पाया जाने वाला एक संवेग है। अगला क्वेश्चन लेंगे भाई, इस अवस्था के प्रथम छह वर्ष में बालक और बाद के बारह वर्ष अधिक सीख लेता है। भाई किस किस एज की यहाँ बात की जा रही है? क्वेश्चन नंबर अठारह की मैं बात कर रहा हूं, जवाब नंबर ए होगा। जवाब नंबर क्या होगा दोस्तों? ए होगा। तो दोस्तों ये थे शैशवावस्था। क्या था वो? शैशवावस्था थी। यहाँ कहा जा रहा है दोस्तों अगर अठारह नंबर की मैं बात करूं तो पिछले या पहले छह वर्षों में जितना उस बच्चे ने सीखा है वो बाद के बारह वर्षों से भी अधिक सीख लिया है उसने। आगे चलेंगे भाई, शैशवावस्था में शिशु निम्न प्रकार की शिक्षा दी जानी चाहिए। आप ये बताएं किस प्रकार की शिक्षा दी जानी चाहिए? आत्म प्रदर्शन की, चित्र व कहानियों के द्वारा, विभिन्न अंगों की शिक्षा देनी चाहिए या सभी शिक्षा देनी चाहिए? आई थिंक जवाब आप लोग का होना था मेरे दोस्तों, ये सभी प्रकार की शिक्षा दी जानी चाहिए। आगे चलेंगे भाई, कॉल और ब्रूस ने बाल अवस्था को क्या माना है, आपको ये बताना है। कॉल और ब्रूस ने, भाई कॉल और ब्रूस ने बाल अवस्था को एक अनोखा काल माना है। किसने माना है दोस्तों? एक अनोखा काल माना हुआ है। क्वेश्चन नंबर अगर मैं बीस की बात करूं, आगे चलूंगा। बाल अवस्था में मिथ्या परिपक्वता का काल किसने कहा है? बाल अवस्था को मिथ्या परिपक्वता का काल किसने कहा हुआ है? क्वेश्चन नंबर इक्कीस, भाई जवाब होगा रॉस ने। किसने कहा हुआ है? रॉस ने कहा हुआ है। आगे चलेंगे, बाल अवस्था में पाई जाने वाली प्रवृत्ति कौन सी होती है? भाई कौन सी प्रवृत्तियां बाल अवस्था में देखने को मिलती है? आप तो खुद देख रहे होंगे इतने सारे बच्चों को बाल अवस्था में, भाई प्रवृत्तियां आपने देखी नहीं देखी? और आई थिंक आज का थॉट आपने देख लिया होगा, मैंने आज एक थॉट पेस्ट किया हुआ था, शायद यहाँ पर मेरी पिक के साथ वो थॉट था, तो देख लीजिएगा आप लोग अगर नहीं देखा है तो। चलिए आगे चलूंगा दोस्तों, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बाईस में जवाब नंबर डी होगा। अब देख लो कितने लोगों ने जवाब बी का है और सॉरी डी का है। आगे चलेंगे भाई, इस अवस्था में समूह अवस्था या चुस्ती की अवस्था भी कहा जाता है। अब आप ये देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तेईस की अगर मैं बात करूं तो जवाब आपको कहना था बी, बाल्य अवस्था। दोस्तों अगला क्वेश्चन ले लेते हैं भाई, यहाँ पर जवाब आता है आपका किशोर अवस्था। किशोर अवस्था का सबसे अधिक कार्य करने वाले मनोवैज्ञानिक कौन है? आई थिंक आपने कई बार सुना होगा तूफान की अवस्था किसने कहा है, हम लोग पढ़ते रहते हैं। तनाव की अवस्था किसने कहा है, तो भाई स्टेनले हॉल। स्टेनले हॉल ने ही किशोर अवस्था में ना सबसे ज़्यादा काम किया है। आगे चलते हैं, स्टेनले हॉल ने बड़े ही संघर्ष, तनाव, तूफान की अवस्था किसे कहा है, बिना ज़्यादा समय लिए बताऊंगा, किशोर अवस्था को ऐसा कहा गया है। अगला क्वेश्चन ले लेंगे भाई, किशोर अवस्था का कठिन काल कहा जाता है क्यों? क्यों कहा जाता है, आपने कभी सोचा है? भाई इसीलिए कहा जाता है क्योंकि ना इसमें बच्चे का ना शारीरिक विकास ना बहुत तीव्र गति से होता है। अब शारीरिक विकास तीव्र गति से होगा तो क्या होता है, उसके संवेग में परिवर्तन आने लग जाता है, ठीक है, और उसके मूल्य आदर्श संवेग के बीच में क्या होता है भाई, संघर्ष चालू हो जाता है। क्या होता है, उसका विकास इतनी तेजी तेज गति से होता है कि वो औरों से या मतलब समाजस नहीं कर पाता है, समायोजन नहीं कर पाता है तीव्र गति से विकास के कारण। इसीलिए क्या होता है, किशोर अवस्था में ना उससे संघर्ष करना पड़ता है। तो जवाब होगा डी, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन लेंगे 27 नंबर का, भाई किशोर की मुख्य विशेषता क्या होती है, आप ये बताएं। भाई मुझे ऐसा लगता है की तीनों ही विशेषता होती है, इसलिए जवाब नंबर डी लूंगा मैं। भाई किशोर अवस्था के विकास का सिद्धांत क्या है, आप ये बताएं। त्वरित विकास का सिद्धांत है, क्रमशः विकास का सिद्धांत है, या दोनों है? बात करूंगा 28 नंबर की, दोनों ही सिद्धांत जो है दोस्तों ये किशोर अवस्था के विकास के सिद्धांत हैं। आगे चलेंगे, बुद्धि का अधिकतम विकास हुआ माना जाता है। भाई बुद्धि का विकास अधिकतम कब होता है ये भी मैं कह सकता हूँ यहाँ पर, तो किशोर अवस्था तक की अवधि में जब बच्चा पहुँचता है तो लगभग लगभग बुद्धि का विकास यहाँ पर हो जाता है। आगे चलेंगे, ये क्वेश्चन आई थिंक आप लोगों के लिए दोस्तों नया होगा, पर ऐसे ही नए क्वेश्चन करने में ही तो मजा है। आगे चलते हैं भाई, पितृ विरोधी और मातृ विरोधी जो ग्रंथियां होती है वो विकसित होती हैं, आप ये बताएं कब विकसित होती है ये ग्रंथियां? भाई ये ग्रंथियां होती है आपकी शैशवावस्था में। कब होती है? शैशवावस्था में होती है। भाई ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ, ऐसा शिक्षा मनोविज्ञान बोल रहा है। आगे चलेंगे भाई, शैशवावस्था में यौन इच्छाओं का अध्ययन करते हुए पितु विरोधी व मातृ विरोधी ग्रंथि के रहस्य का उद्घाटन किसने किया था, बताएं आप। क्वेश्चन नंबर 31, सोचे समझे उसके बाद मुझे बताएं, जवाब आपके सामने है फ्रायड ने। आगे चलेंगे दोस्तों, यहाँ कहा जा रहा है पितु विरोधी ग्रंथि में बालक क्या करता है। क्वेश्चन नंबर हम बात करेंगे 32 नंबर का। दोस्तों जवाब होगा आपका ए, माता से प्रेम करता है और पिता से क्या करने लग जाता है, घृणा करने लग जाता है, उसे हम कहते हैं पिता विरोधी ग्रंथि कह सकते हैं आप इसे। अब यहाँ देखिए भाई, पितु विरोधी ग्रंथि को जाना जाता है और किस नाम से जाना जाता है? भाई जवाब नंबर होगा डी। जवाब क्या होगा दोस्तों इसका? डी होगा। ये चीज़ें आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये चीज़ें आपको आई थिंक कोई नहीं बताएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर लेते हैं थर्टी फोर, चौंतीस नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन में, और लगभग बीस मिनट का क्लास हो चुका है, कुछ देर और चलाते हैं। भाई चौंतीस नंबर का प्रश्न है, वंशानुक्रम और वातावरण का संबंध कैसा होता है, आपको ये बताना है। देखिए यहाँ पर आप ध्यान से पढ़ें और मुझे जवाब बताएं पहले। भाई आई थिंक बहुत से लोगों ने कहा होगा, कमेंट में तो अभी तो दिखा नहीं मुझे, जीवन जो है वंशानुक्रम और वातावरण का योग है, दैट इज अ ट्रू. अगला क्वेश्चन लेते हैं, वंशानुक्रम से क्या अभिप्राय होता है? वंशानुक्रम क्या है? आपने तो कई बार सुना होगा वंशानुक्रम, वंशानुक्रम। भाई माता पिताओं से आने वाले जो गुण होते हैं, जो विशेषताएं होती है, जो बच्चों तक आती है अपने पूर्वजों से, अपने माता पिता से, जो क्षमताएं बच्चों को प्राप्त होती है, आंखों का रंग है, त्वचा का रंग है, मैं कह सकता हूँ हाइट आदि भी प्राप्त होती है, तो ये सारी चीज़ें क्या कहलाती है दोस्तों? वंशानुक्रम कहलाती है। अब एक गलत चीज़ भी आपको बताता हूँ क्या प्राप्त होती है। भाई बालों का झड़ना, ये भी प्राप्त होता है आपके माता पिताओं से। जैसे कि आपके पिता गंजे थे तो भाई एक ना एक दिन उनका जो बच्चा है वो भी गंजा होगा, या उसके बिना बाल झड़ने के ज़्यादा चांसेस होंगे। तो ये भी एक प्रकार की क्या है, अनुवांशिकता रहती है। तो जवाब यहाँ पे क्या होगा? डी होगा। आगे चलते हैं भाई वंश परंपरा के मुख्य वाहक कौन होते हैं, आप ये बताएं। वंश परंपरा के मुख्य वाहक कौन होते हैं? तो ये जवाब होगा सी, पैतृक जो लिखा हुआ है ये जवाब होगा सी। आगे चलते हैं दोस्तों, यहाँ कहा जा रहा है रुचियां, मूल प्रवृत्तियां और स्वाभाविक आवेगों का स्वस्थ विकास हो सकता है यदि। बात करूंगा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, जवाब दोस्तों क्या होगा? यहाँ पर जवाब कहा जा रहा है थर्टी सेवन का ए भी कह रहे हैं कुछ लोग और कुछ लोग यहाँ पे डी भी कह रहे हैं। भाई माता पिता शिक्षित हो उतना सुटेबल नहीं है, बालक का स्वास्थ्य अच्छा हो ये भी उतना नहीं है। यहाँ रुचि, मूल प्रवृत्ति और स्वाभाविक आवेग का स्वस्थ विकास हो सकता है अगर वंशानुक्रम अच्छा हो और उसके वातावरण जिसमें वो रहता हो दोनों अच्छे हो। तो यहाँ पर दो विकल्प चल रहे हैं, पर यहाँ पर सर्वश्रेष्ठ जो लूँगा मैं अभी फ़िलहाल वो एक ही लूँगा। आगे चलेंगे भाई, वन बालक में वंशानुक्रम के कारण पाया जाता है, क्या पाया जाता है आपको ये बताना है। भाई आपने कई बार सुना होगा वंशानुक्रम के कारण ही क्या होती है, व्यक्तित्व विभिन्नताएं पाई जाती है, अलग अलग लोगों की रुचियां होती है, आदत होती है, या मैं कहूँगा यहाँ पर अलग अलग उनका रूप रंग ढंग होता है। भाई सबकी आंखें सेम नहीं होती, ये वंशानुक्रम का ही कारण है जिसके कारण विभिन्नताएं पाई जा रही है। आगे चलेंगे दोस्तों, भाई बालक निर्जीव को सजीव समझने लग जाता है, प्याजे जी के अनुसार यह दोष किस अवस्था का होता है? क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, वो निर्जीव वस्तु को ही सजीव समझने लग जाता है, ऐसा कब होता है? ऐसा होता है पूर्व पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में, मतलब जवाब नंबर बी यहाँ पर सही होगा मेरे दोस्त। दोस्तों सॉरी फॉर दैट. भाई आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस में हम पहुंच गए हैं। बहुत ही तेज सेशन आज रहा है जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एक भी क्वेश्चन में मैंने आपको ज़्यादा समय यहाँ पे व्यर्थ नहीं किया है और फिर भी आप लोगों ने, बहुत से लोगों ने लाइक नहीं किया। भाई लाइक करने में जाता क्या है, अगर हमें कुछ मिला है तो आउटपुट दो, है ना। ये कहना चाहिए कि नियम है, प्राकृतिक का ही नियम है भाई, वो कुछ दे रहा है आपको भी कुछ देना है। तो यहाँ पर एक लाइक एंड शेयर ही देना है आपको, ज़्यादा कुछ नहीं देना है दोस्तों। आगे आपको रख लूँ यहाँ पर, तो यहाँ कहा जा रहा है आप सभी को भाई मूर्त संक्रियात्मक अवस्था जीन पियाजे के अनुसार कौन सी होती है, आपको ये बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आगे हम चलें, चालीस नंबर पे हम चलें तो जवाब नंबर सी होगा। जवाब नंबर क्या होगा? सी होगा। आगे लेकर चलूंगा आप सभी को। चलिए आई थिंक यहाँ पे थोड़ा सा रुकना होगा, वन मिनट। ओके चलिए दोस्तों, यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या कहता है, बाल अवस्था को इनमें से किस नाम से जाना जाता है? बाल अवस्था को क्या गैंग एज कहते हैं, मतलब टोली आयु, या जीवन का अनोखा काल कहा जाता है, या यहाँ पर चैटर एज कहा जाता है, बक्की अवस्था, या उपरोक्त में से सभी।
आई थिंक चालीस इकतालीस नंबर का क्वेश्चन आपके मन पे सोचने में और विचार करने में जोर डाल रहा होगा। तो दोस्तों आप सोचिए इस बारे में। इसके बाद हम लोग मिलेंगे कल की क्लास में, जहां आपको कराऊंगा आगे के क्वेश्चन। और आज किसी का नाम नहीं लूंगा बिकॉज ऑफ यार काफ़ी टायर्ड हूँ मैं, थका हुआ हूँ, फास्ट भी था आज मेरा, तो ये सारी चीज़ों को लेकर मैं किसी का नाम आदि आज चीज़ नहीं लूँगा। कल सुबह जो वीडियो आ रहा है वो देख लीजिएगा आप, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। और आपसे एक बात कहूँगा चलते चलते, भाई आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं और वहाँ बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस है, वो सारे वीडियोस आप देखें। साथ साथ में आप पढ़ना चाहते हैं मैथ्स तो जाइए हमारे एक दूसरे यूट्यूब चैनल ईजी है मैथ्स में। भाई ईजी है मैथ्स आपके लिए बहुत अच्छा चैनल है, आपको वहाँ पे मैथ्स पढ़नी चाहिए अगर मैथ्स में आप अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो। दोस्तों आप सभी से विदा लूँगा इसी उम्मीद के साथ कि कल सुबह छः बजे और सुबह ग्यारह बजे की क्लास में आपसे होगी मुलाकात। Thank you so much for watching this video.